तो चलिए आज वाली क्लासेस जो है मैं एप्लीकेशन पे रिकॉर्डेड डालूंगा, क्लास नंबर टू departmental का। रीज़न ये है कि थोड़ा सा एप्लीकेशन में इशू है, कोई दिक्कत नहीं, अभी डल जाएगी जैसे क्लास ओवर होगा। हमने departmental देख लिया था। departmental में ये देखा था कि एक व्यापारी, एक बिजनेसमैन क्या करता है कि अपनी दुकान के अंदर नंबर ऑफ वैरायटी रख लेता है। तो बहुत सारे वैरायटी रखने के बाद उसको प्रॉब्लम होने लगती है। जैसे ही उसको प्रॉब्लम होने लगती है तो सो that वो क्या करता है कि उसको अलग अलग कैटेगराइज वाइज कर देता है, जिसको हमने क्या नाम दे दिया, departmental. departmental के अंदर बड़ी सीधी सी बात थी कि भैया हर डिपार्टमेंट का हमें अलग अलग ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस बनाना होगा, जिससे रिलेटेड हमने कुछ एक कॉन्सेप्ट भी देख लिया था और क्या क्या चीज़ें एलोकेशन कैसे होगा। एक सवाल हमने देखा, तो मैं हर बच्चों को बोलूँगा इस सवाल को कम से कम एक से एक बार तो ज़रूर देख के, बिना देखे करना है आपने, ताकि आपका ना एक स्मूथली हैंड फ्री हो जाएगा कि हाँ भैया ऐसे करना है सभी कामों में, ठीक है। <laughs> इसके बाद आगे हम बात करते हैं sir prepare departmental trading and profit and loss account. उससे पहले हम एक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। एक ये भी क्वेश्चन आपकी किताब में नहीं है, किताब वाला क्वेश्चन इसके बाद करेंगे, आपकी बुक का क्वेश्चन इसके बाद में लेने वाले हैं। अब ना कई बार क्या होता है, नॉर्मली आप समझना बात को, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में आया था डिपार्टमेंट मान लेते हैं ए और एक मान लो डिपार्टमेंट हमारा है बी, दो डिपार्टमेंट हो गए, डिपार्टमेंट ए और बी। ए ने क्या करा, कुछ गुड्स ट्रांसफर कर दिया, गुड्स को ट्रांसफर कर दिया। मान लेते हैं let's assume कि हजार रुपए का इसने गुड्स ट्रांसफर किया और किसको ट्रांसफर किया, बी को। तो अगर मैं यहाँ पे ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस बनाऊंगा तो बड़ी सीधी सी बात है, जो ए है वो बोलेगा कि मैंने सेल कर दिया है, किसको कर दिया है, बी को। तो ए और बी, तो यहाँ पे गुड्स ट्रांसफर जो भी किया है इसने, तो गुड्स हमने यहाँ पे क्या करा, गुड्स को ट्रांसफर कर दिया। तो यहाँ पे किसने करा, ए ने बी को किया है, तो ए अपना सेल रिकॉर्ड कर लेगा हजार रुपए और बी लिख लेगा गुड्स को एज अ ट्रांसफर, कहाँ लिख लेगा, परचेज में बी लिख लेगा एज अ हजार रुपए। अगर ये सारा गुड्स बिक जाता है, मतलब कि ए जब बी ने ए से लिया अगर बिक गया तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर यही गुड्स बिक नहीं पाया, अगर ये गुड्स नहीं बिक पाया तो इसका मतलब सर क्लोजिंग स्टॉक में बचेगा ये। अब किसका क्लोजिंग स्टॉक में बचेगा ये समझने वाली बात ये है। आप बताइए ध्यान से, अगर मैंने इसको गुड्स दिया, इसके पास है, ये सोच रहा था कि कोई कस्टमर ले जाएगा, लेकिन कस्टमर ने लेने से मना कर दिया, ऐसा हो सकता है। जैसे मान लो, बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, ये दो फ्लोर हैं, मैं नीचे क्लॉथ बेच रहा हूं और ऊपर मैंने रखा हुआ है, मान लेते हैं दूसरा सेगमेंट, और ये रख दिया मैंने <coughs> शूज का, ठीक है। एक पर्सन आया और उसने मेरे से ढेर सारा क्लॉथ खरीदा। उसने बोला कि आपके पास शूज़ वगैरह नहीं है? मतलब है है ना, मैं मंगवाता हूँ ऊपर से। मैंने ऊपर फ़ोन किया या ऊपर लड़के को आवाज़ दिया कि यार एक काम कर, कुछ मुझे शूज़ भिजवा दे। वो ऊपर से आता है और मुझे दे के चला जाता है, क्योंकि एट अ टाइम दुकान एक है तो वो ये थोड़ी बोलेगा भाई पैसा तो दो, अलग अलग डिपार्टमेंट चल रहा है, नहीं बोलेगा वो। वो दे के चला गया, मैंने कस्टमर को वो दे दिया। तो इसका मतलब मैं तो मान के चल रहा था ये क्या हो गया, सेल्स। इसका मतलब मैंने यहाँ पे जो शूज़ है जो शूज़ है वो मैंने खरीदा है किससे, ये मान लेते हैं ए डिपार्टमेंट, ये बी डिपार्टमेंट, मैंने बी डिपार्टमेंट से खरीदा है, तो मेरे कहाँ पे आएगा, परचेज में आएगा, और इसके कहाँ पे आएगा, सेल में। समहाउ कस्टमर दो दिन बाद बोलता है सर आपने पता नहीं कैसा ये क्वालिटी पसंद नहीं आया, साइज नहीं आया, प्रॉपर नहीं आया, ये वापसी कर गया। तो अब ये स्टॉक बी के पास होगा या ए के पास होगा, ए के पास। तो अगर मैं बात करूं तो जब शाम को या फिर एंड ऑफ the month वो जब कैलकुलेट करेगा तो ए के कपड़े की दुकान में कुछ जूते भी मिलेंगे इसे, जो कि क्या होगा, उसका क्लोजिंग स्टॉक होगा। तो अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक की बात करूं तो इसने जो भी बेचा होगा इसको, वो बेचा होगा सेलिंग प्राइस पे। तो इसके क्लोजिंग स्टॉक किसमें मिलेगा हमें सर, क्योंकि ए ने ट्रांसफर किया था बी को, तो बी के क्लोजिंग स्टॉक में हजार मिलेंगे। पहले हाँ या ना ये बताओ, मिलेगा बी के। अब बी का क्लोजिंग स्टॉक में ये सेलिंग प्राइस क्या है, इंक्लूडेड है। तो आप एक चीज समझना, बड़ी सिंपल सी बात है, अगर हम सेम ही आपस में खरीद बिक्री करते रहेंगे तो हमें कभी प्रॉफिट नहीं हो सकता। अगर मैं इससे खरीद लूं और फिर इसी को बेच दूं, फिर इससे खरीदूं, इसी को बेचूं, इससे खरीदूं, इसी को बेचूं, इससे खरीदूं, इसी को बेचूं, मतलब सेम डिपार्टमेंट पे काम कर रहे हैं, तो क्या एंड ऑफ the result हमें कोई प्रॉफिट नजर आएगा? नहीं आएगा। जब तक आउटसाइडर को नहीं बेचेंगे तो प्रॉफिट नजर। तो इसका मतलब सर जो यहां पे ये वाला क्लोजिंग स्टॉक है ना, इस क्लोजिंग स्टॉक में प्रॉफिट जुड़ा हुआ है, यानी सर इसने हमें ही प्रॉफिट पे बेच दिया है। अगर मैं इससे लेके कस्टमर को बेच दूं तो ठीक है, मुझे प्रॉफिट पे बेचा, मैंने कस्टमर से रिसीव किया, ऑटोमेटिकली प्रॉफिट कहीं ना कहीं एडजस्ट हो जाएगा। लेकिन इससे लेके मैं अपने पास रखता जाऊं, इससे लेके मैं अपने पास रखता जाऊं, तो क्या आप सोचिए क्या वो प्रॉफिट आपके दुकान में रिफ्लेक्ट होगा कभी? जवाब है नहीं। यहां पे दिखेगा प्रॉफिट बढ़ रहा है, ये देखेगा कि हमारा स्टॉक बढ़ रहा है, तो कभी भी नहीं होगा। तो ऐसे सिचुएशन में इसके ऊपर जो प्रॉफिट होता है, तो जैसे ब्रांच में हम लोडिंग निकालते थे ना, यहां पे हम, और उसका दूसरा नाम क्या था, स्टॉक रिजर्व।
है ना। सेम ऐसे हम इसका स्टॉक रिजर्व भी निकाल देंगे। और इसका स्टॉक रिजर्व पता है कहां निकालने वाले हैं? जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में। जर्नल कौन सा? सबसे लास्ट वाले प्रॉफिट एंड लॉस में इसका रिजर्व निकालेंगे, ताकि हमें एक्चुअल प्रॉफिट व्यापार का, बिजनेस का पता चल पाए। तो हम एक और सवाल इसी टाइप का देख लेते हैं। हमारे सामने एक सवाल है, इसी सवाल को मैंने इसलिए लाया और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनर आपको सिर्फ सिर्फ यही क्वेश्चन देने वाला है, जिसके अंदर इसे बोलते हैं कि जब गुड्स ट्रांसफर किया गया तो inter department transaction, inter department transaction का मतलब एक डिपार्टमेंट का दूसरे डिपार्टमेंट के साथ ट्रांजैक्शन और उसके अंदर प्रॉफिट इन्वॉल्व हो जाता है, तो उसको कैसे टेकल किया जाए। तो देखो यहां पे क्या कहता है, from the following departmental trading account, आपको ट्रेडिंग अकाउंट दे देता है, फॉर the year ended आपको गिवन है, छोड़िए डिपार्टमेंट ए है डिपार्टमेंट बी है। कहता है स्टॉक ऑफ जैन, जैन का स्टॉक दे दिया, ओपनिंग स्टॉक है, परचेज आपको दे दिया दोनों डिपार्टमेंट का, वेजेस भी दे दिया आपको, transfer goods department A, department A ने ट्रांसफर करा है कितना, बी को। कहता है कि transfer of goods from department A, यानी डिपार्टमेंट ए से ट्रांसफर हुआ है किसके पास, बी के पास। तो आप समझ सकते हो किसके लिए परचेज किसके लिए सेल्स है। कहता है stock at the end department, इसके पास ये स्टॉक ये स्टॉक, सेल्स इसके पास दे रखा है, तो सारी बातें ठीक है। कहता है बी एंटायर पर्सन, कहता है कि entire represent goods from department A which is transfer twenty five percent above cost. कहता है जो एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट को सामान दे रहा है ना, वो कॉस्ट पे पच्चीस परसेंट जोड़ रहा है, तो सेल्स पे आपको ऑब्वियस सी बात है, ब्रांच में मैंने सिखाया कितना होगा, ट्वेंटी परसेंट होगा, ठीक है। उसके ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिव सेलिंग एक्सपेंस अमाउंट पंद्रह हजार which are to be allocated between A and B और इन the ratio this, और उस वो इस रेशो में होगा। समझ में आई बात आपको? अब क्वेश्चन का एक बार फॉर्मेट बना लेते हैं, फिर करेंगे इसको फटाफट से इसको, तो आपको समझ में आ जाएगा। इसको नीचे कर देते हैं। चलिए, एक क्या बनाएंगे हम सर, एक बनाएंगे departmental trading and profit and loss, और इसके अंदर दो डिपार्टमेंट है। आप ना, मैंने पिछली बार टोटल का भी बना के दिखाया था। वैसे टोटल आपकी बनाना और ना बनाना आपकी इच्छा है, ठीक है ना। टोटल में थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, लेकिन नहीं भी बनाओगे तो चलेगा। टोटल अगर आप जब कभी नहीं बनाओगे ना, तो आप जर्नल को ना अलग कर लेना यहां से, यानी एक मैं इधर अलग ही कर लेता हूं, क्या, journal profit and loss. Journal का मतलब दोनों को जोड़कर, मैं इधर अलग ही कर लेता हूं, journal profit and loss loss. ये department A, department B, department A और बी, ये आ गया trading and profit and loss. ठीक है, चलिए यहां तक हम मान लेते हैं कि हमारा ट्रेडिंग रहने वाला है। इसके नीचे पी एंड एल जैसे करते थे। सबसे पहले स्टॉक दे रखा है तो स्टॉक यहां लिख लें, टू ओपनिंग स्टॉक। सर कहता है ए में तो चालीस हजार है और बी में है नहीं, कोई बात नहीं। परचेज लिख लें, परचेज लिख लेते हैं। परचेज में क्या है, दो लाख और बीस हजार। चलिए सर, परचेज के बाद क्या कहता है, वेजेस, दोनों डिपार्टमेंट का अलग है, कितने कितने हैं, दस हजार और एक हजार। और कहता है goods transfer from A, A से ट्रांसफर हुआ है तो ए बोलेगा मेरा सेल्स है, बाय गुड्स ट्रांसफर, ए बोलेगा सेल कितने रुपए का, और बी बोलेगा परचेज है, अच्छा पचास है, गुड्स ट्रांसफर ये बोलेगा परचेज है। ठीक है, इसके बाद आगे क्या कहते हैं, आगे कंटिन्यू में कहता है सेल्स, तो ये नॉर्मल सेल्स है आउटसाइडर को। सेल्स कितना है आउटसाइडर को, दो लाख और सेवेंटी वन थाउजेंड। क्लियर। कहता है B and B entire represent goods from department A, B का जो एंटायर गुड्स है department A which is transfer, यानी अब क्लोजिंग स्टॉक की बात करते हैं। क्लोजिंग स्टॉक क्या हमें गिवन है सवाल में, तो सवाल में क्लोजिंग स्टॉक दे रखा था जो कि मैंने नहीं लिखा, तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे बाय, अलग मार्कर से लिख लेते हैं बाय क्लोजिंग स्टॉक। बताइए क्लोजिंग स्टॉक क्या क्या है, एक का है तीस और दस है ना, तीस और दस। तो कहता है B entire represent goods on department A which is transfer from, यानी कहने का मतलब है जब कभी भी प्रॉफिट का हिस्सा जुड़ा होगा ना, वो सिर्फ स्टॉक जो बच जाता है उस पे होगा। हमेशा याद रखिएगा, या तो ओपनिंग स्टॉक पे होगा या क्लोजिंग स्टॉक पे। अगर मान लेते हैं जो सेल किया है उसके अंदर है तो सेल तो सेल हो गया, वो प्रॉफिट तो आ ही गया, तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत किस में है कि हम आपस में ट्रेडिंग कर लें, हम आपस में ट्रेडिंग कर लें। मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं, एग्जांपल से समझिए। मान लेते हैं मान लेते हैं राम, जिस चीज को मैं समझाना चाह रहा हूं, और एक दूसरा है मान लेते हैं श्याम, ठीक है ना। राम और श्याम दोनों अलग अलग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं। सपोज करो दोनों का बिजनेस एक ही है, ये ये ए डिपार्टमेंट में बैठा है, ये बी डिपार्टमेंट में बैठा है, और दोनों आपस में पार्टनर ही है, ठीक है। मान लेते हैं कि इसने सबसे पहले मॉर्निंग में सेल्स किया, मॉर्निंग में सेल्स किया, इसके पास कितना सामान है मैं बता देता हूँ। कोई गुड्स से मान लेते हैं, कोई गुड्स का मतलब मान लेते हैं इसके पास हम let's assume कि खाने पीने का कोई सामान मान लेते हैं, ठीक है। तो इसके पास छह तरीके का प्रोडक्ट है राम के पास, और श्याम के पास कितना है, इसके पास भी छह तरीके का प्रोडक्ट हो गया। अब राम जो है ना, एक सबसे पहले एक प्रोडक्ट उठा के एक प्रोडक्ट उठा के बेच देता है किसको सर, आउटसाइडर को। एक प्रोडक्ट बिठा के बेच देता है आउटसाइडर को, that is दस रुपए का इसने बेच दिया, ठीक है। सारा प्रोडक्ट दोनों दस दस रुपए का ही है, एक का प्रॉफिट मार्जिन रखते हैं, तो बाहर वाले को बेच दिया, तो राम के पॉकेट में बताओ कितना आ गया, दस रुपए। अब श्याम का मान लेते हैं कि कोई सामान बिक ही नहीं रहा, तो राम ने बोला यार तुम्हारा सामान बिक नहीं रहा, एक काम करता हूं तुम्हारा सामान एक मैं ले लेता हूं और पेमेंट दे देता हूं। तो इससे इसने ये सामान ले लिया, सपोज इससे एक सामान ले लिया, निकल गया यहाँ से, और इसके पॉकेट में कितने आ गए अब, दस रुपए आ गए, ठीक है। अब इसके पॉकेट में दस नहीं बचे। फिर इसने बोला चलो मैं तुम्हारा भी एक सामान ले लेता हूं, इसने इसका भी एक सामान ले लिया, चला गया। अब ये वाला दस रुपए किसके पास आ गया, वापस इसके पास आ गया। अब बोला चलो एक प्रोडक्ट और ले लेता हूं मैं तुम्हारा। अगर ये आपस में ही डील करते रहें तो मैं समझाना चाह रहा हूं कि होगा क्या जेन्युइनली। एक प्रोडक्ट इसको भी ले लिया, ये भी निकल गया यहां से। अब ये दस रुपए फिर कहां पहुंच गया, यहां पहुंच गया। फिर इसने बोला मैं तुम्हारा फिर से ट्रांसफर कर देता हूं एक गुड्स, तो अल्टीमेटली ये यहां से निकल जाएगा। अब इसके पास आ गया ये दस रुपए, इस किसके पास आ गया, अगेन इसके पास। फिर बोले मैं तुम्हारा एक प्रोडक्ट ले लेता हूं, तो ये प्रोडक्ट यहां से निकल जाएगा, ये दस रुपए यहां से। आप समझो कि पेमेंट तो रिफ्लेक्ट हो रहा है आपस में, लेकिन अल्टीमेटली करते करते इसके सारे प्रोडक्ट को ये ले जाएगा यहां से, और इसके पैसे जो है अल्टीमेटली कहां आ गए सर, अगर पैसे बताएं तो ये आ गया यहाँ पे, सारे प्रोडक्ट अगर ले गया ये, और ये क्या करेगा, इसके सारे प्रोडक्ट ले जाएगा, तो यहाँ से जितने भी प्रोडक्ट थे वो सब निकल गए और अल्टीमेटली इसके पास मान लो पैसा है। अब ये दोनों जब ढूंढेंगे तो इनको पैसा मिलेगा सिर्फ दस रुपए और सामान तो है ही नहीं। तो यहाँ पे क्या समझ में आता है कि जो हम इंटर डिपार्टमेंट में आउटसाइडर को बेचेंगे वो पैसा तो हमें नजर आएगा, और जब हम इंटरनली कोई काम करेंगे तो उस पर कोई प्रॉफिट या कोई पैसा नजर नहीं आने वाला है। सिंपल सी बात है, क्योंकि ये दस रुपए आपको जो व्यापार में दिख रहा है, जो बिजनेस के अंदर दस रुपए दिख रहा है, वो किसका है? जो ये आपस में काम कर रहे थे उसका है या आउटसाइडर ने जो स्टार्टिंग में दिया था, स्टार्टिंग में दिया था। तो हमेशा इसलिए यहाँ पे लिख रखा है परचेज आउटसाइड से और सेल्स, इसलिए ऐसा इस तरीके से वर्ड लिख दिया है, ठीक है ना। तो आपको ये छोटी सी है चीज, यानी इससे आपको क्या समझ में आता है, इससे एक बात समझ में आता है कि जो हम जो ब्रांच अकाउंट के अंदर जब कभी भी एक दूसरे से ट्रांजैक्शन होगा, जिसे इंटर ट्रांजैक्शन बोलते हैं, तो हमें ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक पे सावधानी रखनी है कि कहीं उसमें प्रॉफिट तो नहीं जुड़ा हुआ। अगर उसमें प्रॉफिट जुड़ा हुआ है तो उसके प्रॉफिट को निकाल के हमें उसका रिजर्व कहाँ भेजना है sir, journal P and L में। अगर ओपनिंग में है तो हम बाय में लिख देंगे और क्लोजिंग में है तो टू में लिख देंगे। समझ में आई बात आपको? तो यहाँ पे फटाफट से हम आगे टू बी कंटिन्यू करते हैं। और इसने एक एक्सपेंस का नाम दे दिया, क्या था, एडमिन एक्सपेंस। तो पी एंड एल का पार्ट था, कौन सा एक्सपेंस था, एडमिन। और क्या कहता है कितने रुपए, पंद्रह हजार। फोर is to one में अगर पंद्रह हजार को बांटे तो क्या आता है, अगर मैं पंद्रह हजार को फोर is to one में बांटू तो बारह नहीं, पंद्रह हजार डिवाइडेड बाय फाइव, हाँ बारह हजार और तीन हजार और तीन हजार, यहाँ क्लियर है। अब यहाँ से चलो जी पी निकाल लेते हैं। ए का क्लोजिंग तीस है, हाँ ये ध्यान देना, कई बार गलत हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा। चलिए दो लाख पाँच हजार पचास हजार और तीस हजार, टू एट्टी आ गया ये। और ये क्या आएगा टू एट्टी, और यहाँ पे क्या आएगा जी पी माइनस में दो लाख माइनस में पचास हजार, तो ये कितना आ गया तीस हजार, सत्तर और दस एटी वन और एटी वन, और यहाँ एटी वन अगर माइनस कर दें हम तो बीस हजार, एक हजार और पचास हजार, दस हजार रुपये। ये बाय साइड में आ जाएगा जी पी कितने, तीस हजार और दस हजार, ठीक है ना।
तीस हजार और दस हजार। तो सर ये तीस हजार, ये दस हजार, तीस हजार और दस हजार। यहाँ पे क्या आ गया, नेट प्रॉफिट एन पी कहाँ ट्रांसफर कर देंगे, जर्नल पी एंड एल में। कितना आ गया सर, नौ हजार नहीं अठारह, कितने आ जाएंगे यहाँ पे अठारह और ये सात हजार, तो अठारह सात by sales, sorry by sales लिख रहा हूं, बाय प्रॉफिट दोनों का, तो डिपार्टमेंट ए का डिपार्टमेंट बी का अठारह हजार और सात, यानी टोटल प्रॉफिट दिखाया जाए तो पच्चीस हजार। लेकिन एक्चुअल में पच्चीस हजार नहीं है, इसके अंदर बोला गया कि जो क्लोजिंग स्टॉक है ना, जो क्लोजिंग स्टॉक है उस पर पच्चीस परसेंट का मार्जिन है। तो क्लोजिंग स्टॉक किस में बचा हुआ था, तो ऑब्वियस सी बात है इसके क्लोजिंग स्टॉक में था, इसमें तो था नहीं, क्योंकि इसने इसको जब बी को बेचा होगा तो बी का ही क्लोजिंग स्टॉक बचा होगा जो कि ए का जुड़ा होगा, तो दस हजार में है। तो सर दस हजार रुपए का सामान था और इसके अंदर प्रॉफिट इंक्लूडेड है, और ये दस हजार का सामान जो दिया था ना, वो पता है किसने दिया था, ए ने दिया था। हालांकि ए ने दिया था पचास, लेकिन पचास में से चालीस तो बिक गए, जो पचास में से चालीस बिक गए उसको तो छोड़ो, बिक गए तो वो प्रॉफिट एडजस्ट हो गया होगा, लेकिन जो नहीं बिका उस पर सोचना है। तो कितना है हमारा दस हजार। तो सो that हम क्या करने वाले हैं, इस दस हजार रुपए के ऊपर इसने कहा है सर हमारा जो प्रॉफिट रहेगा ना वो रहेगा किस पे, कॉस्ट प्लस पच्चीस परसेंट, और जो सामान ये भेजेगा ये that is क्या है, ये सेलिंग प्राइस है, तो हम इसके ऊपर तो पच्चीस परसेंट निकाल ही नहीं सकते, तो हमें कन्वर्ट करके क्या करते हैं, हम सिंपली बीस परसेंट निकाल लेंगे। तो बीस परसेंट का मतलब जो प्रॉफिट आएगा वो कितना आएगा, दो हज़ार। तो यहां लिखेंगे टू स्टॉक रिजर्व, किस में आ जाएगा, दो हज़ार। नाउ अब फाइनल प्रॉफिट निकल जाएगा हमारा पच्चीस हजार और पच्चीस हजार, और टू नेट प्रॉफिट जो फाइनल आया वो आ गया तेईस हजार, जो कि हमारा फाइनल नेट प्रॉफिट यहाँ पे दिख गया तेईस हजार। बताइए कोई दिक्कत? तो स्टॉक रिजर्व वाला मेन अभी ना ये सिंपल है स्टॉक रिजर्व, और धीरे धीरे थोड़ा बहुत क्या होता जाएगा, एडवांस क्वेश्चंस बनते जाएंगे आपके। यहां तक किसी को डाउट है क्या? बताइए क्या डाउट है, बताओ क्या डाउट है यहां तक। जिसको डाउट है पूछ लो।